Hello cricketers, cricket cardio की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। कुछ ही दिन पहले मैंने एक व्लॉग बनाया था जिसमें मैंने एक बाउंड्री पे high catch पकड़ी थी, तो आप में से काफी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि यार मुझे एक हाई कैचिंग के ऊपर वीडियो लेके आनी चाहिए। तो हाँ क्रिकेटर्स, आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। देखो यार, हाई कैचिंग की अगर हम बात करें तो तीन सिंपल बेसिक्स होते हैं, focus on the ball, जज the ball and catch the ball. यार जितना आसान बोलने में होता है उतना आसान करी नहीं जाती है हाई कैचेस जो भी आपके पास आती है। जिसको भी डिफिकल्टी आती होगी उन सभी को तो पता ही होगा। तो क्रिकेटर्स, आज हम दोनों कैचिंग स्टाइल के बारे में बात करने वाले हैं। ऑस्ट्रेलियन कैच जो ऐसे करी जाती है और जो इंग्लिश स्टाइल है वो ऐसे करी जाती है जो नॉर्मल आपने इंडियन जो भी क्रिकेटर्स होंगे उनको करते हुए देखा ही होगा। तो आप कमेंट करके मुझे जरूर बताना जिस भी फील्डर की आपको बेस्ट हाई कैचिंग लगती है। मेरे फेवरेट तो रविंद्र जडेजा है, आपको जो भी बेस्ट लगते हैं उनका नाम कमेंट सेक्शन में बता देना। तो क्रिकेटर, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ किन किन बातों के बारे में आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। सबसे पहले तो हम बॉडी की मूवमेंट की बात करेंगे और उसके बाद Hand Position और हैंड स्टाइल आपकी कैसे होनी चाहिए हाई कैचिंग करते हुए। उसके बाद मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा और कुछ जनरल मिस्टेक्स भी बताऊंगा जो अक्सर आप हाई कैचिंग करते हुए कर देते हो। और फोर्थ, जाते जाते मैं आपको कुछ ड्रिल्स बताऊंगा जिससे आपकी डेफिनेटली इंप्रूवमेंट होने वाली है हाई कैचिंग करते हुए। इन सारी चीजों की आपको नीचे टाइम स्टैम्प्स मिल जाएगी। अगर आपको कोई भी चीज आती है तो आप वो चीज स्किप करके नेक्स्ट चीज पे आ सकते हो। जो भी आप चीज सीखना चाहते हो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, एक चैनल का लिंक मिलेगा, उसमें सब्सक्राइब कर लेना और उससे नीचे आपको टाइम स्टैम्प मिलेंगे तो उन पे डायरेक्टली आप वीडियो पे स्किप भी कर सकते हो। तो क्रिकेटर्स, हम बात करें Body Movement की तो यार देखो, सबसे पहले तो आपको गेम में रहना आना चाहिए कि आपका फोकस बिल्कुल जैसे ही बॉलर बॉल डिलीवर करेगा बैट्समैन तक आपको देखना है और बैट्समैन किस साइड शॉट खेल रहा है, आपकी साइड कितनी स्पीड से आ रही है, आपको ये सारी चीजें पहले ही अंदाजा लगानी है। तो आपको हर एक बॉल वॉच करनी है, आपका फोकस कहीं और मैच से दूर नहीं होना चाहिए। अब मान लीजिए यहाँ पे पीछे बाउंड्री है, जो भी बाउंड्री पे फील्डिंग करते हैं उन्हें बाउंड्री से स्टार्ट लेने हैं। जैसे ही बैट्समैन शॉट खेलने वाला है आपको ऐसे आगे चल के जाना है और आपको फिर उसके बाद जज करना स्टार्ट कर देना है जैसे ही बॉल एयर में जाएगी कि आपको आगे जाके कैच पकड़नी है या फिर आपकी बॉल पीछे जा रही है, आपको ऑस्ट्रेलियन कैच के लिए जाना है। तो ये चीजें आपको पहले दिमाग में सेट कर लेनी है कि आपको कौन से स्टाइल में कैच पकड़नी है और कितना आगे और कितना लेफ्ट राइट आपको जाना पड़ेगा बॉल को कैच करने के लिए। और जितना ज्यादा हो सके आपको बॉल के नीचे जल्दी से जल्दी पहुंच जाना है, क्योंकि ये आपका बहुत आसान हो जाता है। अगर आप बॉल के नीचे जल्दी आ जाते हो तो वो कैच करनी काफी आसान हो जाती है। सबसे पहले हम इंग्लिश स्टाइल की बात करें तो यार देखो, इंग्लिश स्टाइल की मैं आपको सबसे पहले Hand Position दिखा देता हूँ। ये देखो, ये फर्स्ट हैंड होता है आपका, ये सेकंड हैंड। जो आपका स्ट्रॉन्ग हैंड रहेगा वो आपका ऊपर रहने वाला है और आपको ऐसे क्रिस क्रॉस करना होता है। ये जो लास्ट फिंगर होती है हमारी लिटिल फिंगर, ये ऐसे ऊपर जाती है और ये आपके लॉक हो जाता है। कुछ फील्डर ऐसे पकड़ते हैं, कुछ ऐसे होते हैं। तो ये क्या होता है, अगर आपकी बॉल यहाँ पे टपक आती है तो ये छूट जाते हैं और बीच में से बॉल निकल जाती है। तो आपको ये स्ट्रॉन्ग रखना है ये ये और ये ऐसे लॉक कर देना है। ये लॉक की वजह से दोनों फिंगर वो फोर्स रोक लेती है और ऐसे कैच हो जाती है। अब ये कैच करते हुए आपको अपने हाथ सॉफ्ट रखने हैं और आपको रिसीव कहाँ पे करनी है, आपको बॉल इस एरिया में रिसीव करनी है, ना कि फिंगर्स पे और ना कि बिल्कुल यहाँ पे। अगर आप यहाँ पे रिसीव करोगे, ये पार्ट हमारा बहुत हार्ड रहता है, तो यहाँ पे बॉल जैसे ही टप्पा खाती है, टप्पा खाते हुए पॉप होने के चांसेस होते हैं। तो वो जो आपने देखा होगा कि आप कैच करते हुए वो आपकी पॉप होके बाहर गिर जाती है बॉल, तो वो यहाँ पे रिसीव करने की वजह से होते हैं। जैसे ही बॉल हाई जा चुकी है, आपको सबसे पहले बॉल के नीचे पहुंच जाना है और आपको आंखों के सामने रिसीव करते हुए और ऐसे चेस्ट पे फिनिश करना है। मैं आपको करके दिखा देता हूँ कुछ। बॉल जैसे ही हाई गई, बॉल के नीचे और ऐसे करके आंखों के नीचे पकड़ के और यहाँ पे ऐसे, दोबारा करके दिखाता हूँ, ऐसे ऐसे ऐसे। बट जनरली अगर आप ऑस्ट्रेलियन कैच पकड़ना चाहते हो और आप दिलचस्पी रखते हो और आप अच्छे भी ऑस्ट्रेलियन कैच पकड़ने में, तो उनके लिए भी मैं आपको टिप्स बता देता हूँ। सबसे पहले तो फिंगर्स की बात करें, जो आपके हैंड की पोजीशन होती है वो ऐसे होनी चाहिए, ये ऐसे। इसमें जितना ज़्यादा डिस्टेंस आपके ये फिंगर्स और ये हैंड्स है ये कवर कर सकते हैं उतना ही अच्छा है। और आपको ऐसे बीच में यहाँ पे गैदर करनी है, ना कि यहाँ पे कोने पे, ना ही यहाँ पे इस पार्ट पे, वरना पॉप हो सकती है। और इसमें यार आपकी एक्यूरेसी उतनी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि जैसे ही बॉल आपके पास आ रही है आपको फटाफट से बंद करनी आनी चाहिए। देखो यार क्रिकेटर, सबसे पहले तो हम में से काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, बॉल से डर जाते हैं। जैसे ही हवा में बॉल जाती है उसे जज ही नहीं करते, उसके ऊपर फोकस ही नहीं करते और कैच करने का ट्राई नहीं करते हो। आप सभी ने सुना ही होगा कैचेस विन मैचेस। तो बॉल से हमें कभी भी नहीं डरना है, बस एक अच्छा तरीका हमें आना चाहिए बॉल को कैच करने का। जैसे ही बॉल हाइट में जाती है, नीचे आते हुए उसकी बहुत ज़्यादा स्पीड होती है, तो उसको रोकने के लिए रिसीविंग स्टाइल ऐसा रहना चाहिए ताकि उसकी स्पीड कम हो जाए। और कुछ क्रिकेटर्स क्या करते हैं, वो बहुत ज़्यादा आगे निकल जाते हैं या फिर बहुत ज़्यादा पीछे रह जाते हैं और उसकी वजह से बॉल उनके आगे गिर जाती है, वो बॉल तक पहुंच ही नहीं पाते हैं। अब जिन भी क्रिकेटर्स को यार बॉल कैच करते हुए लग जाती है, प्रैक्टिस सेशंस पे लग जाती है, तो वो एक तो फील्डिंग टेप का यूज कर सकते हैं, अपने जो भी फिंगर्स है उन पे बांध सकते हैं। और बाकी ये आपकी फील्डिंग के एक ये बैंड्स भी आते हैं, ये जो मैंने पहन रखे हैं इन्हें बैंड्स कहते हैं। ये ये रबड़ के होते हैं जो आपके यहाँ पे स्वेट बैंड्स होते हैं, उन्हीं की तरह बिल्कुल फिंगर्स ऐसे लग जाते हैं। तो ये प्रैक्टिस के टाइम या फिर मैच के टाइम भी आप पहन सकते हो ताकि आपके थोड़े कम लगे। तो क्रिकेटर्स सबसे पहले ड्रिल हम करने वाले हैं इन कॉस्को बॉल्स के साथ। अब यार देखो, जो भी क्रिकेटर्स को लगती है तो यार आप ये सबसे पहले कॉस्को बॉल से शुरुआत कर सकते हो। ये आपकी हेल्प करेगी एक तो फोकस करने में, आपकी जो भी हाइट से बॉल आएगी फोकस करोगे अच्छे से और जज भी अच्छे से कर पाओगे, तो ये कॉस्को बॉल का आप यूज़ कर सकते हो। अब कुछ मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। ये देखो, आपको अपने हाथ से खुद ही फेंकनी है और आपको खुद ही कैच करनी है। जज करके और ऐसे रिसीव, फिर से जज करके रिसीव।
रिसीव। अब सेकेंड ड्रिल, कॉस्को बॉल की जगह हम सिर्फ लेदर बॉल की यूज़ करने वाले हैं। सेम तरीके से आपको करनी है, ऐसे फेंकनी है और ऐसे रिसीव, ऐसे ऐसे रिसीव, कुछ आगे जितना जल्दी हो सके बॉल के नीचे पहुंच जाना है और उसको आई लेवल पे ऐसे रिसीव करके और चेस्ट तक लेके आना है। तो क्रिकेटर्स, थर्ड ड्रिल में आपको अपने एक फ्रेंड की जरूरत पड़ेगी। वो फ्रेंड क्या करेंगे, एक बैट से ऐसे बॉल हिट करेंगे और बॉल के हिट करते ही आपको जज करके जल्दी से बॉल के नीचे पहुंच के उसे कैच करना है। तो क्रिकेटर सीधा हम चलते हैं फोर्थ ड्रिल की तरफ। ये हम करने वाले हैं बाउंड्री कैचिंग। ये आप सभी ने देखा ही होगा, मेरी कुछ मैंने वीडियोस ऑलरेडी भी डाल रखी है। ये ऑस्ट्रेलियन टाइप की कैचिंग मैं करने वाला हूँ। तो क्रिकेटर्स, I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और हाई कैचिंग की जो भी आपकी डिफिकल्टीज है, जो भी आपके डाउट्स है, वो इस वीडियो से क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है, एक तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर दो अपने क्रिकेटर दोस्तों के साथ, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और एक और दूसरा चैनल भी मैंने बनाया जिस पे वीडियो बहुत ही जल्दी आने वाली है। बस यार अभी थोड़ा एग्जाम टाइम चल रहा था मेरा, तो वो भी खत्म होने वाला है, तो उसके साथ साथ उस वाले चैनल के भी हम बहुत जल्दी काम करने वाले हैं। दोनों चैनलों को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में बेस्ट जो भी हाई कैचिंग लेते हैं उनका नाम मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। अब जल्दी हम एक और अपने नए ब्लॉग और वीडियो में मिलेंगे, तब तक जय हिंद, नमस्कार, अपना ख्याल रखिए और क्रिकेट खेलते रहिए। तो क्रिकेटर्स, थर्ड ड्रिल में हमें अब एक पार्टनर की ज़रूरत पड़ेगी, तो यार वो <laughs> ये हम करने वाले बाउंड्री कैचिंग के लिए। और ये स्पेशल, अरे इतने BTS, इतनी लंबी वीडियो ऑलरेडी बन रही है, BTS कहाँ घुसाऊंगा।
I can make my money flip like one, two, three. Fly around the world down to New Delhi. Yeah, while all of a sudden they wanna act like we.